इस अभिनेत्री ने पहली बार पर्दे पर महिला का किरदार निभाया था। इससे पहले फिल्मों में पुरुष ही महिलाओं के कपड़े पहनकर महिला किरदार निभाया करते थे। वो असल में रंगमंच की अदाकारा थी, जो कि अपनी मां के साथ नाटकों में काम किया करती थीं। फिर बाल कलाकार के रूप में फिल्मों में एंट्री की और दूसरी महिलाओं के लिए हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के दरवाजे खोले। वो अपने काम के प्रति इतना अधिक समर्पित थी कि एक बार उन्होंने अभिनय की दुनिया में प्रचलित शो मस्ट गो ऑन की अवधारणा को भी जीवंत करके दिखाया था। इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति बात कर रही हूँ हिंदी सिनेमा की पहली female child artist Kamlabai Gokhale के बारे में, जिन्होंने समाज की बेड़ियों और तमाम बंदिशों को तोड़कर अपनी मां के साथ फिल्म इंडस्ट्री में एंट्री की। फिर समाज ने उन्हें और उनकी मां को बेदखल कर दिया, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और एक बार तो उन्होंने अभिनय की दुनिया में प्रचलित शो मस्ट गो ऑन की अवधारणा को जीवंत कर दिखाया। दरअसल स्टेज पर राजा गोपीचंद नाटक के मंचन के दौरान उनके साथ काम कर रहे उनके पति रघुनाथ को दिल का दौरा पड़ा और वहीं उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन कमलाबाई ने जरा भी विचलित हुए बगैर मर्दों के कपड़े पहने और अपने पति की भूमिका अदा कर दी। तब वो सिर्फ 28 साल की थी। इतनी हिम्मत वाली थी कमलाबाई। ऐसे ही हौसलों से भरपूर किस्सों से भरी कमलाबाई के बारे में विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, कमलाबाई असल में रंगमंच की अदाकारा थीं, जो अपनी मां दुर्गाबाई के साथ नाटकों में काम किया करती थीं। दादा साहेब फाल्के ने जब अपनी पहली फिल्म राजा हरीशचंद्र बनाई तो महिलाएं फिल्मों में काम करने को राजी नहीं थीं। ऐसे में अन्ना सालुंके फिल्म की हीरोइन बने थे, लेकिन जब फाल्के ने दूसरी फिल्म मोहिनी भस्मासुर बनाई तो पहली बार पर्दे पर महिला का किरदार महिला ने निभाया। ये महिला थी kamlabai gokhale और उनकी माई दुर्गाबाई कामत। कमलाबाई का जन्म 6 सितंबर 1901 को हुआ था। इनकी मां दुर्गाबाई कामत एक्ट्रेस थी और पिता Anand Nanoskar J J school of arts में प्रोफेसर हुआ करते थे। इनके पिता अक्सर इनकी मां के साथ बुरा बर्ताव करते हुए मारपीट करते थे, जिसके कारण साल 1903 में कमलाबाई के माता-पिता अलग हो गए। तलाक के बाद कमलाबाई की मां पर घर चलाने की जिम्मेदारी आ गई। ना चाहते हुए भी दुर्गाबाई ने एक ट्रैवलिंग थिएटर कंपनी में बतौर आर्टिस्ट काम करना शुरू कर दिया। मां के साथ 4 साल की कमलाबाई भी नाटक में हिस्सा लेने लगी। जब देश की लगभग हर महिला पर्दे में घर पर रहा करती थी, कमलाबाई और मां दुर्गाबाई उस समय शहर शहर जाकर नाटक किया करती थी। उस समय महिलाओं के लिए नौकरी करना भी बड़ी बात थी, लेकिन कमलाबाई अभिनय किया करती थी, जो लोगों को खटकता था। नतीजा ये हुआ कि ब्राह्मण समाज ने उन्हें बेदखल कर दिया। जब पढ़ाई करनी चाहिए तो किसी भी स्कूल ने उन्हें दाखिला देने से इनकार कर दिया। समाज के इस रवैये से परेशान दुर्गाबाई ने मजबूरन बेटी कमलाबाई को घर पर ही पढ़ाना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने पढ़ना लिखना, गाना और नाचना स्टेज शो के दौरान सीखा। कमलाबाई और दुर्गाबाई मराठी नाटकों में काम किया करती थीं। दोनों कई सालों तक चित्ताकर्षक नाटक कंपनी से जुड़े रहे। एक बार ये नाटक कंपनी एक प्ले के सिलसिले में नासिक पहुंची। इसी समय father of Indian cinema Dada Saheb Phalke film Raja Harishchandra के बाद अपनी दूसरी फिल्म मोहिनी भस्मासुर बनाने पर विचार कर रहे थे।
फाल्के की पहली फिल्म में काम करने के लिए कोई महिला राजी नहीं हुई थी तो उन्होंने ढाबे में काम करने वाले अन्ना सालुंके को हीरोइन बनाया था। लेकिन पुरुषों द्वारा महिलाओं के रोल अदा करने से दादा साहब फाल्के संतुष्ट नहीं थे। तब उन्होंने फैसला किया कि अपनी दूसरी फिल्म में वो किसी महिला को ही हीरोइन बनाएंगे। फाल्के दूसरी बार एक हीरोइन की तलाश में थे। इधर चित्तार कशक नाटक कंपनी बंद होने वाली थी तो फाल्के ने इसके प्रोप्राइटर रघुनाथ राव गोखले से विनती की कि वो अपनी नाटक कंपनी की दो महिलाओं को उनकी फिल्म में काम करने को भेज दें। रघुनाथ राव मान गए और कमलाबाई और दुर्गाबाई ने फिल्म मोहिनी भस्मासुर में काम करके इतिहास रच दिया। कमलाबाई को फिल्म में मोहिनी और उनकी मां दुर्गाबाई को पार्वती का लीड रोल मिला। ये फिल्म 2 जनवरी 1914 को बॉम्बे के ओलंपिया थिएटर में रिलीज हुई, जिसमें पहली बार पर्दे पर महिला नजर आई थी। कमलाबाई मोहिनी भस्मासुर के बाद देश भर में चर्चा का विषय बन चुकी थी। महज चौदह साल की उम्र में वो स्टार बन चुकी थी, लेकिन फिल्मों में आने के कई नुकसान भी हुए। लोगों का इनको लेकर रवैया और भी बुरा होता गया। कई बार तो लोगों ने इन्हें समाज के लिए खतरा बताते हुए हमले किए। इन सब के बावजूद उन्होंने अपना अभिनय करियर जारी रखा और प्रभु का प्यारा, चाबुक वाली, स्टंट किंग जैसी कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया। फिल्मों में आने के अगले साल 1915 में ही मात्र 15 साल की उम्र में उन्होंने रघुनाथ राव गोखले से शादी कर ली। दरअसल रघुनाथ शुरुआत में किर्लोस्कर नाटक कंपनी में काम किया करते थे। रघुनाथ महिलाओं की कमी होने पर ज्यादातर महिलाओं के रोल प्ले करते थे। बाद में उन्होंने बतौर प्रोपराइटर चित्तार कशक नाटक कंपनी ज्वाइन कर ली थी, जहां उनकी मुलाकात कमलाबाई से हुई। रघुनाथ और कमलाबाई दोनों इस नाटक कंपनी के लीड पेयर थे। दोनों ने धर्म सिंहासन, जनता जनार्दन, मान अपमान जैसे बड़े प्लेज में काम किया था। फिर दोनों ने शादी कर ली। कमलाबाई ने एक बार अभिनय की दुनिया में प्रचलित शो मस्ट गो ऑन की अवधारणा को जीवंत कर दिखाया था। दरअसल स्टेज पर राजा गोपीचंद नाटक के मंचन के दौरान उनके साथ काम कर रहे उनके पति रघुनाथ को दिल का दौरा पड़ा। उनकी सांस फूल रही थी। कमलाबाई पास आकर बैठी तो उन्होंने कहा, कमली, मैं ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रहूंगा, हम प्ले का क्या करेंगे? लेकिन कमलाबाई ने वादा किया, हम इस शो को नहीं रोकेंगे। इसी बीच रघुनाथ की मृत्यु हो गई, लेकिन कमलाबाई ने जरा भी विचलित न होते हुए मर्दों के कपड़े पहने और पति की जगह प्ले जारी रखा। तब वो सिर्फ 28 साल की थीं और तीसरे बच्चे से गर्भवती थीं। इस तरह से उन्होंने अभिनय की दुनिया में प्रचलित शो मस्ट गो ऑन की अवधारणा को जीवंत कर दिखाया। कमलाबाई के दिल में नाटकों के लिए एक अलग जगह थी। वो किसी भी कीमत में शो बीच में रोकने के पक्ष में नहीं थी। इनके जज्बे का एक नमूना ये भी है कि जब एक प्ले के दौरान ऑडिटोरियम की लोगों से भरी बालकनी टूटकर गिर गई, तब भी कमलाबाई डायलॉग बोलकर पूरी संजीदगी से नाटक करती रही। ऑडिटोरियम में भगदड़ मच चुकी थी, लेकिन कमलाबाई ने शो जारी रखा। वहीं एक प्ले के दौरान तलवार से उनका हाथ बुरी तरह जख्मी हो गया था, हाथ से खून गिर रहा था और आस्तीनें खून से लाल हो चुकी थीं, लेकिन कमलाबाई रुकी नहीं। साथ खड़े लोग हैरान थे। ऑडियंस में बैठे लोगों ने आवाज दी, कमलाबाई आपके हाथों से खून बह रहा है। उन्होंने जवाब दिया, मुझे पहले इसे खत्म करने दीजिए। आलम आरा के बाद भारत में साउंड फिल्मों का क्रेज बढ़ गया था, जिससे लोग नाटक की बजाय फिल्में देखने लगे थे। ऐसे में नाटक कंपनियां बंद होने की कगार पर आ चुकी थीं। कमलाबाई को भी काम मिलना बंद हो चुका था। तीन बच्चों की जिम्मेदारी उठाने के लिए कमलाबाई कीर्तन करने लगी। कई महीनों तक उन्होंने इसी काम से घर चलाया। कमलाबाई ने अपने अभिनय करियर में 35 फिल्मों में अभिनय किया था। इनकी आखिरी फिल्म 1980 की गहराई थी, जिस दौरान कमला 80 साल की थी। रिटायरमेंट के बाद पुणे के अपार्टमेंट में वो अकेले जिंदगी गुजारने लगी। 17 मई उन्नीस सौ सत्तावन को शो मस्ट गो ऑन की सीख देने वाली भारतीय सिनेमा की पहली एक्ट्रेस kamlabai gokhale का निधन हो गया। कमलाबाई वही हैं जिन्होंने समाज से लड़ते हुए महिलाओं के लिए फिल्म इंडस्ट्री के दरवाजे खोले। अभिनेता विक्रम गोखले कमलाबाई के ही पोते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। kamlabai gokhale के बारे में आपके पास अगर और जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी कोई नई कहानी या नई जानकारी लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।